दोस्तों आप सभी को राम राम। कल का STOCK MARKET कितना नीचे खुलेगा, कितना ऊपर जाएगा, इट डिपेंड्स ऑन FED आज क्या बोलेगा। बड़ी अपडेट आनी है, दो बड़ी अपडेट STOCK MARKET पे आज रात के 11-12 बजे तक हिट करेंगी, जिसके हिसाब से यूएस का STOCK MARKET क्या करेगा, ऊपर जाएगा या तो नीचे जाएगा। जिस हिसाब से यूएस मार्केट की क्लोजिंग 2 बजे होगी उस हिसाब से गिफ्ट निफ्टी भी क्लोज होगा और देन आफ्टर दैट हमारी ओपनिंग होगी। तो आज दो बड़े इवेंट हैं और वो फ्राइडे को हैं, तो आप समझ सकते हो फ्राइडे को मोस्ट प्रोबेबली देखिएगा STOCK MARKET पे जो भी अपडेट आती है, जो भी अपडेट आती है तो आपको पता है वो इंपैक्ट करती है और मोस्ट ऑफ द टाइम 70% देखिएगा वो प्रॉफिट बुकिंग की तरफ जाती है। तो क्या अपडेट हो सकती है अभी कंफर्मेशन नहीं दे सकते, हो सकता है FED बहुत कुछ अच्छा बोल दे और डेटा भी बहुत अच्छा आ जाए। तो ये सारी चीजें जानेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में, डेट टाइम सब कुछ बताऊंगा, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो Federal Reserve chair Powell to speak at US treasury market conference. किसमें बोलेंगे? यूएस के ट्रेजरी मार्केट कॉन्फ्रेंस में बोलेंगे। और आपको पता है पूरा जो मंच होगा वो पूरा मनी मार्केट और STOCK MARKET के लिए होगा, यानी कि टोटली उनकी एक एक जो भी वर्डिंग होगी, एक एक स्टेटमेंट पे STOCK MARKET अमेरिका का रिएक्ट करेगा। तो इसलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। फिर अगर आप देखेंगे तो आप समझ सकते हैं कि ये पूरी चीजें देखिएगा यहां पे बोली जाएंगी US Department of Treasury will speak at 2024 treasury market conference. और आपको पता है इनके साथ भी और लोग होंगे, इनके साथ भी और लोग होंगे, ऐसा नहीं होगा सब जानकार लोग होंगे। जो कॉन्फ्रेंस है वो कोरिलेट करेगी पूरी इकॉनमी से, अमेरिका की मनी मार्केट से और STOCK MARKET से। तो यहां पे जो भी बोलेंगे वो सीधा इंपैक्ट करेगा STOCK MARKET को। गूगल पे जाके भी आप सर्च कर सकते हैं फाइनेंशियल एक्सप्रेस पे। फिर आगे बढ़ेंगे तो आगे आप देखेंगे तो यहां पे अगर आप देखेंगे तो अपने view point of view after 50 basis rate cut, उसके बारे में भी वो बात कर सकते हैं, यानी कि उन्होंने जंबो रेट कट क्यों करा उस पर भी उनसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो अगर आप देखेंगे chair Powell has a chance to express his opinion for the first time after the unexpected 50 basis point rate cut. तो अगर आप देखेंगे यहां पे पूरी तरीके से chair Powell has chance to express, ये जंबो रेट कट के पीछे उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है वो जब एक्सप्रेस करेंगे तो STOCK MARKET पे असर पड़ेगा, बॉन्ड मार्केट पे असर पड़ेगा और डॉलर इंडेक्स पे असर पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो पूरी तरीके से अपने ओपिनियन आगे वो कितने रेट कट कर सकते हैं, कितना ज़्यादा देखिएगा वो आ, मतलब ईज करेंगे इकोनॉमी को, वो अनएम्प्लॉयमेंट को कैसे देख रहे हैं, वो लेबर मार्केट को कैसा देख रहे हैं, सारा डेटा आज ही आना है, सारा डेटा आज ही आना, ए टू जेड जितना भी डेटा है लेबर मार्केट का, जीडीपी का, वो सारा आज ही आना है। तो उस पर उनका क्या व्यू है और उनने जो भी पर्टिकुलर देखिएगा मीटिंग में 50 बेसिस का रेट डिक्रीज करा है, तो आगे के रेट कट कैसे होंगे, 25 बेसिस के होंगे या 50-50 बेसिस के होंगे, वो सारी चीज़ें यहाँ पे देखिएगा मार्केट को पता चलेंगी। और अगर आप देखेंगे तो आज आना है जीडीपी का भी डेटा, जिसमें देखिएगा एक्सपेक्टेशन कुछ ज़्यादा है कि पिछली बार से डेटा बेहतरीन देखने को मिलेगा। तो यूएस जीडीपी का डेटा भी जल्दी आ जाएगा, उसके हिसाब से ही STOCK MARKET रिएक्ट करेगा, फिर पावेल साहब की स्पीच आएगी और उसके हिसाब से क्लोजिंग देखने को मिलेगी। तो दोनों में कोरिलेशन होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको पता है कि आज ही यहाँ पे डेटा आना है जिसमें एक्सपेक्टेशन है कि डेटा आएगा तीन परसेंट के आसपास। तीन परसेंट आता है या तीन परसेंट से ज़्यादा आता है तो तुरंत डॉलर इंडेक्स रिएक्ट करेगा, जिससे हमारी करेंसी लो बनाएगी। और अगर तीन के नीचे आता है तो देखिएगा STOCK MARKET के लिए, अमेरिका के लिए भी अच्छी अपडेट नहीं होगी। अगर कोई भी डेटा मोर देन एक्सपेक्टेड आता है तो बड़ा मूव आएगा, और लेस देन एक्सपेक्टेड आता है तो भी बड़ा मूव आएगा। न्यूट्रल डेटा आता है, जो सोचा गया वही डेटा आ जाएगा, तो कोई एज सच बुरी खबर तो नहीं आएगी। और डेटा कहीं घटकर आ गया तो तो टेंशन की बात है, फिर वो स्लो डाउन वाले इंपैक्ट शुरू हो जाएंगे, तो वो चीज़ बहुत इंपैक्ट करेगी। आपको देखिएगा डॉलर इंडेक्स के मोमेंटम को देखते रहना है जब पावेल साहब बोलें और जब जीडीपी का डेटा है, इसके हिसाब से ही देखिएगा यूएस का मार्केट रिएक्ट करेगा, बॉन्ड मार्केट रिएक्ट करेगा और देन आफ्टर दैट हमारा कल STOCK MARKET रिएक्ट करेगा। तो इसलिए जब भी देखिएगा पावेल बोले और या फिर देखिएगा जीडीपी का डेटा है, तुरंत आप डॉलर इंडेक्स को चेकआउट करिएगा गूगल पे। राम राम।